और अगली खबर श्रावस्ती जनपद के भिनगा कोतवाली क्षेत्र से है, जहां पर भकला पुल के नीचे झुनझुनिया घाट पर नहाने गए दो भाई डूब गए थे, जिनकी लगातार तलाश की जा रही थी। आखिरकार दोनों भाइयों की लाश बरामद हुई। आप सभी का Sabse Tez Khabar Shravasti चैनल में स्वागत है। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटी का बटन दबाना न भूलें, जिससे हर खबर आपको सबसे पहले मिलती रहे। खबर कार्तिक पूर्णिमा के दिन की है, जब श्रावस्ती जिले के लक्ष्मण नगर के रहने वाले तीन चचेरे भाई भकला पुल के नीचे झुनझुनिया घाट पर नहाने गए थे, जिस दौरान नहाते समय दो चचेरे भाई पानी में गायब हो गए थे, जिनको चार दिनों से एनडीआरएफ की टीम, गोताखोरों की टीम लगातार तलाश कर रही थी। आखिरकार एनडीआरएफ की टीम को सफलता हाथ लगी। पहले एक भाई की लाश बरामद हुई, जिसके बाद कुछ घंटे बाद दूसरे भाई की भी लाश घटना स्थल से लगभग चार पाँच किलोमीटर दूर बरामद हुई। जब दोनों की लाश बरामद हुई तो सूचना पर पहुंची पुलिस ने दोनों शवों को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। वहीं परिजनों में इस घटना के बाद कोहराम मच गया। लक्ष्मण नगर के भकला पुल के नीचे झुनझुनिया घाट पर नहाने गए तीन चचेरे भाइयों में दो भाई पंकज और अभिषेक राप्ती नदी के पानी में जाकर डूब गए थे, जबकि तीसरा भाई नहाकर निकल आया था और दोनों के कपड़े देख रहा था, जिसके बाद से ही लगातार एनडीआरएफ की टीम और गोताखोरों के द्वारा नदी में डूबे दोनों चचेरे भाइयों को खोज निकालने का प्रयास किया जा रहा था। पहले पंकज के शव को खोज निकालने में सफलता हाथ लगी, उसके बाद अभिषेक सोनी का भी शव बरामद हुआ। बताया जा रहा है कि कार्तिक पूर्णिमा के दिन ये सभी राप्ती नदी में नहाने चले गए थे, तभी से लापता हो गए थे और उनकी लगातार तलाश की जा रही थी। आखिरकार दोनों भाइयों की लाश मिल गई है और पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा। वहीं परिजनों में कोहराम मच गया। अगर हम इन परिवार वालों के बारे में बात करें तो पंकज और अभिषेक के परिवार वालों का रो रो कर बुरा हाल है। पंकज की शादी अभी पिछले साल ही हुई थी। पंकज के परिवार वालों के साथ अब उसकी पत्नी भी काफ़ी परेशान है। वहीं अभिषेक की बात करें तो अपने माता पिता का इकलौता बेटा था, जिसके सर पर काफ़ी भार था, लेकिन अब उन माता पिता पर क्या बीत रही होगी केवल इसका अंदाज़ा लगाया जा सकता है। भिनगा कोतवाली क्षेत्र में अलग अलग स्थानों से दोनों की लाश बरामद की गई है।